Welcome to INEXT exam. आज है 4 मई 2023 और 4 मई 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? तो अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये 3 मई को मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे की थीम क्या है? इस बार की थीम है shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for other all human rights. तो ये थीम भी आप याद रखिए। अच्छा, अभी 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया गया। 1 मई को ही गुजरात और महाराष्ट्र दिवस भी मनाया गया। 2 मई को विश्व ट्यूना दिवस मनाया गया और 2 मई को ही विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। तो मई में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अरेबियन ट्रैवल मार्केट का 23वां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी अरेबियन ट्रैवल मार्केट का 23वां संस्करण दुबई में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अरेबियन ट्रैवल मार्केट, इसका अभी 23वां संस्करण शुरू हुआ है और कहाँ शुरू हुआ है? दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने औद्योगिक अनुसंधान एवं विकास सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी अपने देश भारत और इजराइल ने औद्योगिक अनुसंधान एवं विकास सहयोग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इजराइल, तो ये है मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू शेकेल। और इजराइल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। अभी इजराइल ने नया ओफेक 13 जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया। अडानी ग्रुप ने इजराइल में हाइफा बंदरगाह का अधिग्रहण किया है।
यूएई और इजराइल ने पहले अरब मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए। इजराइल ने नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सी डोम का सफल परीक्षण किया है। इजराइल का एक शहर है तेल अबीब, यहाँ पे एक स्ट्रीट का नाम गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया। और इजराइल की संसद का नाम क्या है? Knesset, K N E double S E T, Knesset. Next question है, हाल ही में बिहार के बाद किस राज्य में पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू हुआ है? तो बिहार में अभी पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण हुआ था, इसके बाद अब दूसरा राज्य बनने जा रहा है उड़ीसा, यहाँ पे पिछड़ा वर्ग सर्वेक्षण शुरू हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा तो ये है मैप में उड़ीसा, उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने फाइव टी स्कूल ट्रांसफॉर्मेशन के तीसरे चरण की शुरुआत की। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया। अभी उड़ीसा भुवनेश्वर में जून 2023 में इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप की मेजबानी करेगा। उड़ीसा सरकार द्वारा गंधमर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया। उड़ीसा में 1300 साल पुराना बौद्ध स्तूप मिला है और उड़ीसा के तीन जिलों में सोने की खानें मिली हैं। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बैंक ऑफ बड़ौदा का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? तो अभी देवदत्त चंद्र को बैंक ऑफ बड़ौदा का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है देवदत्त चंद्र और इन्हीं को बैंक ऑफ बड़ौदा का मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। अब बैंक ऑफ बड़ौदा इसकी स्थापना कब हुई? 1908 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बड़ोदरा में। और अब इसके मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए हैं देवदत्त चंद्र। अभी साइकिलिंग महासंघ के नए अध्यक्ष पंकज सिंह चुने गए। Association of asset reconstruction companies के सीईओ हरिहर मिश्रा बने हैं। नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में अनंत माहेश्वरी को नियुक्त किया गया। शांतनु रॉय को बीईएमएल लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के सीएमडी के रूप में ए माधव राव को नामित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मनोवला का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो मनोवला ये एक प्रसिद्ध तमिल अभिनेता थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे प्रसिद्ध तमिल अभिनेता और हास्य कलाकार मनोबाला, इनका अभी निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मास्टर्स खिताब हासिल करने वाली ग्यारहवीं महिला कौन बनी है? तो अभी अंतर्राष्ट्रीय मास्टर्स खिताब हासिल करने वाली ग्यारहवीं महिला वंतिका अग्रवाल बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं वंतिका अग्रवाल और यही अंतर्राष्ट्रीय मास्टर्स खिताब हासिल करने वाली ग्यारहवीं महिला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स की 2023 की हाईएस्ट पेड एथलीट की लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी फोर्ब्स ने 2023 की हाईएस्ट पेड एथलीट की लिस्ट जारी की है। इसमें क्रिस्टियानो रोनाल्डो टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो फ़र्स्ट पे है, लियोनल मेसी सेकंड पे है और एम्बाप्पे थर्ड पे है। तीनों के नाम आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेल में बंद किस देश की तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र का शीर्ष पुरस्कार जीता? तो अभी ईरान की जेल में बंद तीन महिला पत्रकार नीलोफर हमीदी, इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी, इन तीन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र का शीर्ष पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं तीन महिला पत्रकार नीलोफर हमीदी, इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी। इन्होंने यूनेस्को का ये सबसे बड़ा पुरस्कार जीता है। UNESCO world press freedom prize provide करता है और अब यूनेस्को ने वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज का नाम बदल के गिलर्मो कैनो अवार्ड कर दिया है। गिलर्मो कैनो कौन थे? ये एक कोलंबियाई पत्रकार थे। इनकी 1986 में हत्या कर दी गई थी। तो संयुक्त राष्ट्र का पत्रकारिता से रिलेटेड शीर्ष पुरस्कार है UNESCO world press freedom prize और इसका नाम अब गिलर्मो कैनो प्राइज कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक made in India 75 years of business and enterprises का विमोचन हुआ? तो अभी अमिताभ कांत ने एक नई पुस्तक लिखी है, made in India 75 years of business and enterprises, इसका अभी विमोचन हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी स्मोक एंड एसेस नामक पुस्तक अमिताभ घोष ने लिखी है। A resurgent north east narratives of change नामक पुस्तक आशीष कुंद्रा ने लिखी है। बोरिया मजूमदार द्वारा लिखित नई पुस्तक Sachin at the rate fifty celebrating a maestro का विमोचन हुआ। The great bank robbery NPS scam and the future of regulation पुस्तक बी पट्टाभिराम ने लिखी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो अभी लुका ब्रेसल ने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं लुका ब्रेसल और इन्होंने ही विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब जीता है। अच्छा, अभी दलाई लामा को चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। विद्या बालन को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है। यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाते हो, लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड ये आशा भोसले और विद्या बालन दोनों को मिला है। अभी वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला इंडियन एयरफोर्स अधिकारी दीपिका मिश्रा बनी है और उत्साह पटनायक को मेलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा? तो अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया गया, इसमें नॉर्वे टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नॉर्वे टॉप पर है तो ये है मैप में नॉर्वे। नॉर्वे की कैपिटल क्या है? ओस्लो। नॉर्वे की करेंसी क्या है? नॉर्वेजियन क्रोना। और नॉर्वे के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जोनस गहर स्टोर। कौन है? जोनस गहर स्टोर। अच्छा, ये जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है ये 180 देशों के लिए जारी किया जाता है और यहाँ पे शॉकिंग बात यह है कि इन 180 देशों में अपना इंडिया 161वें नंबर पर है। लास्ट ईयर यानी कि 2022 में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया 150वें नंबर पर था। अब इंडिया और ज्यादा नीचे चला गया है। इंडिया की रैंकिंग अब 161 बन गई है। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया अब 180 देशों में 161वें नंबर पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसीसी मेंस प्रीमियर कप किसने जीता है? तो अभी नेपाल ने यूएई को हराकर एसीसी मेंस प्रीमियर कप जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नेपाल ने जीता तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पुष्प कमल दहल प्रचंड। और नेपाल के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रामचंद्र पौडेल। अच्छा, अभी नेपाल में जीत गढ़ी पर्व मनाया गया। नारायण प्रसाद सऊद ने नेपाल के नए विदेश मंत्री के रूप में कार्यभार संभाला। Nepal international big cat alliance का संस्थापक सदस्य बना है और घोड़ों का त्योहार घोड़े यात्रा नेपाल के ललितपुर में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे क्वांटास एयरवेज लिमिटेड के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी क्वांटास एयरवेज लिमिटेड के नए सीईओ के रूप में वेनेसा हडसन को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं वेनेसा हडसन और इन्हीं को क्वांटास एयरवेज लिमिटेड के नए सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने एनपीसीआई के साथ सहयोग किया है? तो अभी एयरटेल पेमेंट बैंक ने National Payment Corporation of India के साथ सहयोग किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये सहयोग क्या है? तो एयरटेल पेमेंट बैंक अपने पाँच लाख बैंकिंग पॉइंट पर आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के लिए फेस ऑथेंटिकेशन शुरू करेगा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किसने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीती है? तो अभी सर्जियो पेरेज ने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीती, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी पुरुष टेस्ट टीम रैंकिंग में नंबर वन टेस्ट टीम कौन सी बनी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.